Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज के इस वीडियो में हम लोग फिनेंशियल मैनेजमेंट के बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो क्वेश्चन है, पूंजी ढांचा क्या है? पूंजी ढांचा यानी स्ट्रक्चर ऑफ कैपिटल क्या है? पूंजी ढांचे का सिद्धांत तथा पूंजी ढांचे के मूल तत्वों की व्याख्या करें। तो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, तो केयरफुली वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपके एग्जाम में आए तो आप इसका आंसर बहुत ही इजीली दे सके। तो सबसे पहले मैं इसका बेसिक अर्थ बता दूं। पूंजी ढांचा का आशय यह है कि पूंजी के स्वरूप यानी पूंजी के प्रकार निश्चित करने से है। इसका अभिप्राय दीर्घकालीन पूंजी के साधनों को पारस्परिक अनुपात में बांटने से होता है, यानी जितना पूंजी लगाया जाता है उस पूंजी को एक लंबे समय के लिए जो व्यवसाय प्रारंभ किया जाता है उसमें लगाया जाता है, उसे ही पूंजी ढांचा कहा जाता है। इसे पूंजी संरचना भी कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। पूंजी ढांचा का अर्थ, पूंजीकरण की राशि निर्धारित करने के बाद वित्त योजना का दूसरा तत्व पूंजी के स्वरूप या प्रकार के निर्धारण से संबंधित होता है। किसी भी संस्था यानी कंपनी के आर्थिक चिट्ठे का विश्लेषण करें तो विदित होता है कि उसकी कुल पूंजी का कुछ भाग सम अंशों में, कुछ भाग पूर्वाधिकार अंशों में और ऋण पत्रों में एवं बंध पत्रों में वितरित किया गया है। विभिन्न प्रकार के प्रतिभूतियों के बीच निर्धारित अनुपात को ही पूंजी ढांचा कह सकते हैं। अन्य शब्दों में पूंजी ढांचा यह दर्शाता है कि पूंजीकरण की कुल राशि का विभिन्न प्रकार की प्रतिभूतियों में किस अनुपात के आधार पर वितरण किया गया है। इस प्रकार पूंजी ढांचा का आशय पूंजी के दीर्घकालीन साधनों में पारस्परिक अनुपात से है और इनमें स्वामी, पूर्वाधिकार अंश पूंजी, प्रीफरेंस शेयर कैपिटल एवं दीर्घकालीन ऋण पूंजी को शामिल करते हैं। स्वामी को परिवर्तनशील लाभांश वाली प्रतिभूति वेरिएबल डिविडेंड सिक्योरिटी, पूर्वाधिकार अंश को अस्थायी लाभांश वाली प्रतिभूति यानी फिक्स्ड डिविडेंड सिक्योरिटी और ऋण पत्र एवं बंधक पत्रों को अस्थायी ब्याज वाली प्रतिभूति फिक्स्ड इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी कहते हैं।
अब हम लोग पूंजी ढांचा के सिद्धांत को देखेंगे, कैपिटल स्ट्रक्चर थ्योरीज। पूंजी ढांचा पूंजी की लागत और कंपनी के मूल्यांकन के बीच संबंध को नियंत्रित करने वाले अनेक विभिन्न सिद्धांतों का प्रतिपालन किया गया है। एक विचारधारा के अनुसार कंपनी के मूल्य और पूंजी की कुल लागत के बीच संबंध होता है, जबकि दूसरे मत के अनुसार इन दोनों में कोई भी संबंध नहीं होता है। कंपनी के मूल्य और उसके पूंजी ढांचा के बीच के संबंध को नियंत्रित करने वाले चार उपगम हैं, यथा। पहला अप्रोच है शुद्ध आय उपगम, दूसरा है शुद्ध संचालन आय उपगम, तीसरा है मोदिग्लिआनी व मिलर उपगम, चौथा है परंपरागत उपगम। पूंजी ढांचा की विशेषताएँ एवं गुण। पहला है सरलता। पूंजी ढांचे के संदर्भ में सरलता से तात्पर्य प्रारंभ में कम से कम प्रकार की प्रतिभूतियों से पूंजी उगाहने से होता है। यदि प्रारंभ में ही पूंजी ढांचे के अनेकानेक प्रकार की प्रतिभूतियों को शामिल कर लिया जाता है तो भविष्य में पूंजी जुटाना जटिल कार्य हो जाता है। इस प्रकार यह अति आवश्यक है कि पूंजी ढांचा शुरू में सरल हो, लेकिन इस बात की सावधानी बरतनी चाहिए कि सरलता लाने के चक्कर में पूंजी ढांचे की आवश्यकता से अधिक सस्तापन न आ जाए। प्रायः यह कहा जाता है कि तरलता की दृष्टि से प्रारंभ में परिवर्तनशील लागत प्रतिभूतियाँ, समता अंश या अधिमान अंश ही निर्गमित किए जाने चाहिए और बाद में ऋण पत्र या बंधक पत्र निर्गमित होने चाहिए। दूसरा गुण है लोचपूर्ण। लोचपूर्ण से आशय भावी परिस्थितियों में अनुकूल परिवर्तन लाने की क्षमता से होता है। पूंजी ढांचे का निर्धारण ऐसा नहीं होना चाहिए जो अपने चूँकि पूंजी ढांचे का निर्धारण संस्था की तात्कालिक आवश्यकताओं के लिए ही नहीं बल्कि दीर्घकालीन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी होता है, अतः उसमें लोचपूर्णता का तत्व नहीं चाहिए ताकि उसमें भावी आवश्यकतानुसार परिवर्तन लाया जा सके। संस्था के व्यवसाय विस्तार के समय आवश्यक पूंजी स्रोतों का समावेश किया जा सके और साथ ही कम पूंजी की आवश्यकता होने पर या व्यवसाय संकुचन के समय उसमें इच्छित कमी लाई जा सके।
तीसरा पॉइंट है न्यूनतम लागत, मिनिमम कॉस्ट। पूंजी के प्रत्येक स्रोत की लागत होती है। यह लागत देय पूंजी या लाभांश की दर के साथ निर्गमन व्यय आदि के रूप में ही होता है। यह भी सत्य है कि प्रत्येक स्रोत की लागत भिन्न भिन्न होती है। अर्थात कुछ प्रतिभूतियों की लागत अधिक होती है तो कुछ प्रतिभूतियों की लागत कम होती है। अतः पूंजी ढांचे का निर्धारण करते समय विभिन्न स्रोतों प्रतिभूतियों का एक ऐसा मिश्रण चुनना चाहिए जिससे पूंजी की लागत न्यूनतम हो। सामान्यतः इसके लिए औसत भारित लागत का प्रयोग करके निर्दिष्ट परिस्थितियों में विभिन्न प्रतिभूतियों के मिश्रण का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है और सबसे कम लागत वाले प्रतिभूति मिश्रण का चुनाव किया जाता है। चौथा गुण है न्यूनतम जोखिम, मिनिमम रिस्क। एक अनुकूलतम पूंजी ढांचा इस प्रकार का होना चाहिए कि उस पर अनेक प्रकार के जोखिम, प्राकृतिक, वित्तीय, आर्थिक का कम से कम प्रभाव पड़ सके। व्यावसायिक स्पर्धा, करों की मात्रा में वृद्धि, मूल्यों में परिवर्तन, ब्याज दर में परिवर्तन, लागतों में परिवर्तन, प्राकृतिक प्रकोप जैसे अकाल या अतिवृष्टि आदि ऐसे जोखिम हैं जिनका दुष्प्रभाव पूंजी ढांचे पर पड़ता है। अतः पूंजी ढांचे की रचना इस प्रकार से की जाए कि इन जोखिमों के प्रभाव को न्यूनतम किया जा सके या आवश्यकतानुसार इनमें बोझ को व्यवसाय द्वारा वहन किया जा सके। प्रायः इसके लिए पूंजी ढांचे में उच्च श्रेणी की प्रतिभूतियों को शामिल किया जाता है। पांचवा गुण है अधिकतम नियंत्रण, मैक्सिमम कंट्रोल। कंपनी संगठन प्रारूप की दशा में व्यवसायिक संस्था पर नियंत्रण का अधिकार सम अंशधारियों पर होता है, क्योंकि अधिमान अंशधारियों एवं ऋण पत्रधारियों को मतदान अधिकार प्राप्त नहीं होता है, परंतु विशेष दशाओं में मतदान का अधिकार अधिमान अंशधारियों एवं ऋण पत्रधारियों को प्राप्त हो सकता है। पूंजी ढांचे की रचना करते समय यह ध्यान में रखना चाहिए या पूंजी ढांचे में परिवर्तन करते समय ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसी स्थिति ना उत्पन्न होने पाए कि व्यवसाय का नियंत्रण सम अंशधारियों के हाथों से निकल जाए। अतः यह आवश्यक हो जाता है मताधिकार युक्त और मताधिकार रहित पूंजी के बीच अनुकूलतम अनुपात स्थापित हो। छठा पॉइंट है अधिकतम प्रत्याय, मैक्सिमम रिटर्न। अनुकूलतम पूंजी ढांचे की कल्पना ही इस तत्व को जन्म देती है कि सम अंशधारियों को।
अधिक से अधिक लाभ की प्राप्ति हो। वस्तुतः सम अंशधारी स्वामी होने के साथ साथ विनियोग की वास्तविक जोखिम भी झेलते हैं। अतः पूंजी ढांचा इन्हें अधिकतम लाभ की गारंटी देने वाला होना चाहिए। यद्यपि अधिकतम लाभ की आशंसा प्रबंधकीय कुशलता व दक्षता पर निर्भर करती है, फिर भी संतुलित पूंजी ढांचे द्वारा कम लागत की पूंजी प्राप्त करके लाभ में वृद्धि की जा सकती है। सातवीं पॉइंट है पर्याप्त तरलता। यद्यपि तरलता का तत्व संपत्ति ढांचा से अधिक संबंधित है, फिर भी पूंजी ढांचा इस प्रकार का होना चाहिए कि संस्था के पास तरलता पर्याप्त मात्रा में बनी रहे। इसके लिए पूंजी का यथोचित भाग तरल संपत्तियों में लगाया जाता है। आठवां पॉइंट है वैधानिक मान्यताओं के अनुकूल। प्रत्येक देश में विभिन्न अधिनियमों के अंतर्गत यह प्रावधान किया जाता है कि देश में कार्यरत व्यावसायिक संस्थाओं के पूंजी ढांचे में विभिन्न प्रकार के प्रतिभूतियों के बीच मिश्रण अनुपात क्या होना चाहिए। हमारे देश में भी पूंजी निर्गमन नियंत्रण द्वारा एक निश्चित ऋण क्षमता अनुपात पर बल दिया जाता रहा है। अतः यह अपेक्षा की जाती है कि एक संस्था का पूंजी ढांचा इस निर्धारित वैधानिक मानक के अनुरूप ही होगा। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को पूंजी ढांचा के मीनिंग बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको कौन से क्वेश्चन की आंसर चाहिए। धन्यवाद।